Hello friends, welcome back to my channel NITU'S COOKING HUB. आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ Energy Drink की रेसिपी। इस शरबत को हम बिना गैस स्टोव ऑन किए बिना ही बना लेंगे और इसे बनाने में आपको मात्र दो मिनट लगेंगे और ये रेसिपी आपको पूरे दिन एनर्जी से भरे रखेगी। तो आइए इसे बनाते हैं। Energy Drink बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कुछ फ्रूट्स लिए हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से एप्पल लिए हैं, थोड़े से तरबूज हैं, आ, ये अनार है और ग्रेप्स है। तो ऐसा नहीं है कि यही सारे फ्रूट्स आपको लेने हैं, जो फ्रूट आपके घर में अवेलेबल हो वही आप डालें। ये मेरे घर में ये पड़े थे तो मैंने यहाँ पे ये लिए हैं और इसे मैं छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर रही हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही बारीक मैंने कट किया है और यहाँ पे फ्रूट कट चुके हैं। तो अभी मैं इसे एक साइड पे रख दे रही हूँ। और यहाँ पे मैंने लिया है एक बाउल। बाउल में मैंने यहाँ पे लिया है दो चम्मच सब्जा सीड और इसे मैं हाफ कप पानी में भीगने के लिए डालूंगी पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तो यहाँ पे पानी डालने के बाद आप इसे थोड़ा सा मिक्स कर दें। और अभी मैंने यहाँ पे लिए हैं कुछ ड्राई फ्रूट्स, जिसमें से पंद्रह से सोलह मैंने लिए हैं डेट्स, जिसके बीज मैंने निकाल दिए हैं। ये देखें फ्रेंड्स, पंद्रह काजू लिए हैं, पंद्रह बादाम लिया है, दो चम्मच मैंने यहाँ पे मस्क मेलन सीड्स लिया है। तो यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स आप अपने हिसाब से और ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं, जैसे आप पिस्ता डाल सकते हैं, अखरोट भी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे अभी मैं सारे ड्राई फ्रूट्स को एक बाउल में शिफ्ट कर रही हूँ। ये ड्राई फ्रूट्स हमारी रेसिपी के मेन इंग्रेडिएंट्स हैं। इससे जो हमारा शरबत बनेगा वो बहुत ज़्यादा हेल्दी बनेगा। और अभी मैंने यहाँ पे लिया है ये एक कप दूध। तो यहाँ पे ये दूध गर्म है क्योंकि मैंने अभी बॉयल किया था, इसलिए मैं इसमें बॉयल मिल्क ही डाल रही हूँ। इसे डालने के बाद आप इसे एक घंटे तक ऐसे ही फूलने दें। तो यहाँ पे इसे मैं बाहर ही छोड़ूंगी। अगर आपके पास ठंडा मिल्क है तो भी आप इसे डाल के दो घंटे तक के लिए ऐसे ही फूलने दें। आप चाहे तो ठंडे वाले दूध को फ्रिज में भी भीगने के लिए डाल सकते हैं, चाहे तो आप रात को भी रख दें और सुबह में ये शरबत बनाएं। और अभी एक घंटे हो चुके हैं, ये अच्छे से फूल चुकी है। तो मैंने यहाँ पे एक मिक्सर पॉट लिया है और उसमें मैं ये सारे ड्राई फ्रूट्स को डाल के इसे अच्छे से पीस लूँगी। साथ में मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ चीनी। तो चीनी मैंने यहाँ पे लिया है तीन बड़े चम्मच। चीनी की मात्रा मैंने कम रखी है क्योंकि डेट्स भी मीठा होता है। और यहाँ पे देख सकते हैं कि ये बारीक पीस चुकी है। अभी मैंने यहाँ पे लिया है तीन कप दूध, जो कि पहले से बॉइल्ड थी, फ्रिज में थी, एकदम ठंडी दूध है ये। और यहाँ पे जो हमने ड्राई फ्रूट्स को पीस के रखा है वो हम इसमें ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे फ्रेंड कि मैंने इस शरबत को गाढ़ा करने के लिए कोई भी कस्टर्ड पाउडर या फिर कॉर्नफ्लोर का यूज नहीं किया है। इस मिक्स से ही हमारा शरबत कितना गाढ़ा बन रहा है ये देखें आप।
और अभी जो हमने सब्जा सीड को भीगने के लिए डाला था वो भी अच्छे से भीग चुकी है। तो यहाँ पे मैंने तीन बड़े चम्मच इसमें ऐड किए हैं, आप चाहें तो और ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। और इस टाइम पे जो हमने फ्रूट कट करके रखा था वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। तो अभी मैं इसमें आधी आधी रख रही हूँ, आधा हम लोग गार्निशिंग के लिए यूज करेंगे। फ्रूट को डालने के बाद भी आप इसे अच्छे से मिक्स कर दें। और यहाँ पे इसे और अच्छा फ्लेवर देने के लिए मैंने यहाँ पे इसमें ऐड किया है रोज़ सिरप। तो ये पूरी तरह से ऑप्शनल है फ्रेंड। आ, मैंने यहाँ पे ये तीन बड़े चम्मच ऐड किए हैं। आप चाहें तो इसमें इलायची पाउडर भी ऐड कर सकते हैं अगर आपके पास ये रोज़ सिरप नहीं है तो। और ये रोज़ सिरप जो है वो मीठी भी होती है, इसलिए मैंने चीनी तीन चम्मच ही ऐड किया था पहले। अगर आप रोज़ सिरप नहीं ऐड कर रहे हैं तो आप एक से दो चम्मच चीनी बढ़ा सकते हैं। और यहाँ पे इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। और अभी मैंने यहाँ पे रेड फूड कलर लिया है, जो कि एक बूंद लिया है मैंने, ये जेल फूड कलर है, थोड़े से पानी में मिक्स किया है इसे। और मैं थोड़ा सा शरबत में इसे ऐड कर रही हूँ ताकि कलर और भी सुंदर दिखे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये हमारा शरबत और ज़्यादा सुंदर दिखने लगा है। तो इसके ऊपर से मैंने यहाँ पे कटे हुए ड्राई फ्रूट्स ऐड किए हैं। और अभी जो हमारे पास कटे हुए फ्रूट्स बचे हुए हैं उसे मैं इसे गार्निश कर रही हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये हमारा शरबत पूरी तरह से रेडी है। ये देखने में जितना सुंदर दिख रहा है उतना ही हेल्दी है और टेस्टी भी है। तो आप इस शरबत की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ कि आपको मेरी ये एनर्जी से भरे हुए शरबत की रेसिपी कैसी लगी। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.